Hello students, welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है operators, eigen values, eigen functions. ठीक है, तो सबसे पहले हम एक चीज़ लेते हैं। फर्स्ट हमारा टॉपिक है ऑपरेटर्स। ऑपरेटर क्या होता है? जैसे कि आप लोगों ने मैथ्स में पढ़ा है कि ऑपरेटर दैट मीन्स आप किसी फंक्शन पर ऑपरेटर लगाते हैं और फिर उसका जो फॉर्मेट होता है, उसका जो फॉर्म होता है वो चेंज हो जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? ऑपरेटर कहते हैं। ठीक, यहाँ पर भी उसका यही मीनिंग है। जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास एक ऑपरेटर ए कैप है, ठीक है। अब मैंने एक फंक्शन लिया फाई एक्स, मैंने इस फंक्शन पर ये वाला जो ऑपरेटर ए कैप है उसे ऑपरेट किया, ठीक। तो हमारा जो आंसर है वो क्या आया, मान लीजिए कुछ ऐसा आया होगा। तो हम इसे क्या कहेंगे कि हमारा फंक्शन है, ये हमारा आंसर है और ये क्या है, हमारा ऑपरेटर है। मान लीजिए कि हमारे पास जो फाई एक्स है, जस्ट अ एग्जाम्पल, वो क्या है, एक्स क्यूब है। हमारा जो ऑपरेटर है वो डी बाई डी एक्स है, ठीक। तो जब मैं इसे यूज़ करूँगी इस फॉर्मेट को तो क्या होगा, d by d x, phi x की वैल्यू एक्स क्यूब। अब आप अवकलन करेंगे तो क्या आएगा आपका आंसर, थ्री एक्स स्क्वायर। यानी कि फंक्शन पर आपने ऑपरेटर ऑपरेट किया तो उसका जो फॉर्मेट है वो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो इसे यहाँ पर जो एक कैप हमने यूज़ किया है डी बाई डी एक्स, वो क्या कहलाता है, ऑपरेटर कहलाता है, ठीक। तो ये होता है सिंपल ऑपरेटर। यहाँ पर जो फंक्शन है उसका फॉर्मेट चेंज हो जा रहा है, ठीक है। दूसरा अगर मैं यहाँ पर एग्जांपल ले लूँ, क्वांटम में इसको समझना पड़ता है कि ऑपरेटर क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आगे वाला जो हमारा टॉपिक होगा वहाँ पर ये एक इम्पोर्टेंट रोल निभाता है। तो जैसे कि A upon x del by del x partial differentiation, ये मान लीजिए ऑपरेटर है, ठीक। फाई एक्स, अगर मैं इसकी जगह मैं वैल्यू रख रही हूँ ये, तो यहाँ पर क्या आएगा, सबसे पहला फंक्शन एक्स फाई एक्स हो जाएगा। यहाँ पर डेल बाई डेल एक्स अब एक बार एक्स पे ऑपरेट होगा और एक बार फाई पर ऑपरेट होगा, देन फिर कुछ आंसर आएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा, x phi x, मैं वापस से लिख रही हूँ, अवकलन कर रहे हैं, सिंपल जो अवकलन करते हैं वही करेंगे। तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, phi as a constant use किया, प्लस का साइन हो जाएगा, x इस बार कॉमन निकल जाएगा, del psi x upon del x, ठीक। अब चूंकि इसमें भी फाई है, इसमें भी फाई कॉमन है, तो मैं निकाल लेती हूँ one plus x del by del x phi x, ठीक। तो मैं क्या इन दोनों साइड्स को कंपेयर करके ये लिख सकती हूँ, x is equal one plus x del x, क्या ऐसा लिखा जा सकता है? तो हमारा अगला टॉपिक क्या था, eigen value, eigen function, eigen value equation. तीनों टॉपिक एक ही चीज़ में है, एक ही इक्वेशन पर बेस्ड हैं। अगर आपको operter समझ में आया तो इसमें सिर्फ एक स्टेप और आगे जाना है, एक एडिशनल चीज़ आपको करनी है। जैसे कि मैं फिर से वही इक्वेशन यूज़ कर रही हूँ, operter इस फंक्शन पर ऑपरेट किया, उस फंक्शन को ऑपरेट करने पर कुछ वैल्यू आई, देन वापस से वही फंक्शन हमें मिल जाता है। तो इस इक्वेशन को हम क्या कहते हैं ओवरऑल, जैसे कि यहाँ पर हम इसे क्या कह रहे थे, operter इक्वेशन कह रहे थे, इसे हम कहते हैं Eigen value equation. ये जो लैम्डा आपको दिख रहा है वो है Eigen value, और इससे जो एफ है उसे हम कहते हैं Eigen फंक्शन। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर जो हमने ये वाला यूज़ किया था, यहाँ पर इसको हमने Eigen value Eigen फंक्शन क्यों नहीं कहा। देखिए, जैसे कि मैंने ये operter, ये operter इस फंक्शन पर ऑपरेट किया, ठीक है, तो मुझे क्या मिला, एक कांस्टेंट, कोई भी कांस्टेंट वैल्यू मिलती है, ठीक है। देन फिर से वही फंक्शन मुझे वापस मिल रहा है, फिर से वही फंक्शन मुझे वापस मिल रहा है। अगर इस कंडीशन को वो फॉलो करता है तब वो कहलाता है Eigen value equation, और जो वैल्यू हमें मिलती है वो कहलाती है Eigen value, और ये जो फंक्शन होता है वो क्या कहलाता है, Eigen फंक्शन कहलाता है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल देखते हैं ताकि और अच्छे से समझ में आए। लाइक अब इसका एग्जाम्पल देते हैं, देखते हैं। मान लीजिए मैंने ये वाला operter यूज़ किया, ठीक है, ए कैप, इसकी वैल्यू है del d square upon d x square, function है sine three x. Just example है, इसकी जगह और काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं जो भी आप चाहें ले सकते हैं, ठीक है, बट कौन सी प्रॉपर्टी को फॉलो करना चाहिए वो भी हम आगे देख रहे हैं। अब मैं सिर्फ वैल्यू रख रही हूँ साइन थ्री एक्स, ठीक। अब डिफ्रेंशिएशन अवकलन कीजिए, सिंपल, क्या आएगा, <clears throat> तीन कॉमन निकल जाएगा क्योंकि अवकलन कर रहे हैं। साइन का क्या हो जाएगा? कॉस थ्री एक्स, साइन है तो पॉजिटिव साइन में कोई चेंजेस नहीं होंगे। <clears throat> फिर इसका, फिर से इसका डिफ्रेंशिएशन होगा, क्या आएगा? थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, कॉस का क्या हो जाता है? साइन थ्री एक्स, चूँकि कॉस है तो वहाँ सामने क्या आ जाएगा? माइनस का साइन अराइज हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर कुछ इस तरीके से निकलेगा। तो इसका आंसर ये है। अब ज़रा ध्यान देंगे आप लोग, ये क्या है? साइन थ्री एक्स है, ठीक। इस साइड पे क्या मिला है? साइन थ्री एक्स मिला। इक्वेशन को, तो इस इक्वेशन को हम क्या कह सकते हैं? Eigen value equation कह सकते हैं, क्योंकि दोनों साइड साइन का फॉर्मेट में कोई चेंजेस नहीं आया है। यहाँ पर फंक्शन क्या था हमारा? साइन थ्री एक्स था। यहाँ पर हमारा लैम्डा क्या होगा, यानी कि Eigen value क्या कहलाएगा? Lambda is equal minus three का स्क्वायर यानी कि माइनस नाइन होगा। हमारा operter क्या था? डी बाई डी एक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसा इक्वेशन जिस पर आपने और क्या बोलते हैं operter को ऑपरेट किया, देन उसके बाद भी उस फंक्शन में कोई चेंजेस नहीं आए और साथ ही साथ आपको एक कांस्टेंट वैल्यू मिली। अगर वन आता यहाँ पर तो भी यहाँ पर ये eigen value equation eigen function कहलाता, ठीक है। मान लीजिए हम जो है अगला एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर मैंने A cap is equal to D by D X लिया होता, ठीक है, फंक्शन अभी भी मेरा साइन थ्री एक्स ही है, तो यहाँ पर क्या था हमारा, कुछ इस तरीके से था हमारा इक्वेशन। तो मैं ऑपरेट कर रही हूँ D by D X sine three X, क्या आएगा थ्री, और ऑपरेट होने के बाद कॉस थ्री एक्स। तो क्या ये Eigen value equation कहलाएगा? नहीं, नहीं कहलाएगा। क्यों नहीं कहलाएगा? क्योंकि यहाँ पर जो साइन है उसका फॉर्मेट चेंज हो गया है, तो ये Eigen value कैसे होगा, Eigen फंक्शन कैसे होगा, ठीक है। तो ये हमारा Eigen value equation नहीं है। हाँ, ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर ए operter है, क्योंकि ये सिंपल operter है, आपने इसे ऑपरेट किया तो आपके पास एक दूसरा फंक्शन आया, लेकिन इसे आप Eigen value equation नहीं कह सकते हैं। अंतर समझ में आ रहा है? A is operator but this equation is not a eigen value equation, okay. तो ये होता है हमारा मेन कॉन्सेप्ट जो हमने क्वांटम में पढ़ते हैं, eigen values, eigen function. Eigen function कब कहलाता है, कब नहीं कहलाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्वांटम में। अब इसके बाद जो हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे वो है operators. Is a most important topic. Operator क्या होता है, जैसे कि आपने।